जय माता दी दोस्तों, आप सबके भीतर बैठी हुई माता रानी को, भगवान को, ईश्वर को प्रणाम करता हूँ। Navratri चल रही है। Navratri sadhana का उत्सव है। Navratri navratri हमारे में नई चेतना लाने की शक्ति है। Navratri उस यूनिवर्स की शक्ति के साथ जुड़ने की बात है, उन आध्यात्मिक शक्तियों को महसूस करने की बात है। दोस्तों, अब आप साधना में लीन हो जाएं। मेरा साधना में लीन होने का ये मतलब नहीं है कि आप माला पकड़ करके बैठ जाएं और अपने कारोबार को छोड़ दें। मेरा ये भी मतलब नहीं है कि आप अपने बच्चों के प्रति, परिवार के प्रति, समाज के प्रति अपनी ड्यूटी को छोड़ दें और ओनली भगवान के चरणों में लग जाएं। आप एक पूर्ण जीवन जिएं। आप पूर्ण रूप से भौतिक सुखों को जिएं और पूर्ण रूप से आध्यात्मिक सुखों को जिएं। आपने दोनों जीवनों का बैलेंस रखना है, आध्यात्मिक सुख जहाँ पे, भौतिक सुख जहाँ पे। और जिस दिन आपको लगे कि भौतिक सुख तो झूठा है, मज़ा नहीं है, तो आप पूर्ण पूर्ण आध्यात्मिकता में चले जाना। जब कुछ पास में होगा तो हम उसका त्याग करेंगे। और भौतिक सुख प्राप्त कैसे किए जाएं, हम जीवन में अपने पर्पस में, बिजनेस में कैसे आगे बढ़ें, हम सक्सेस हों। हम स्टूडेंट हैं, हम कैरियर में कैसे बढ़ें, हम सक्सेस हों। हम परिवार में अच्छे बेटे कैसे बने, अच्छी बेटी कैसे बने, अच्छे माता-पिता कैसे बने, हम सक्सेस हों। हम जॉब करते हैं उसमें कैसे सक्सेस हों। इसके लिए दोस्तों, जैसे मैं सदा कहता रहता हूं कि आपने अपने आप को क्लीन करना है, क्लीन करना है, क्लीन करना है। जैसे जैसे क्लीन कर लेंगे और अपने आप के साथ ही आपको ऑनेस्ट होना है, आपको क्रिस्टल क्लियर अपना गोल रखना है। आपको लगता है कि मुझे 95% मार्क्स आने से ही मेरी बात बनेगी, मेरी 99% स्कोर आने से ही बात बनेगी, तो उनको क्लियर रखना बेटा। अगर आपको पूछा जाए, दो तीन तरह के लोग आते हैं, मैं पूछता हूँ बेटा कितने स्कोर चाहिए, बोले गुरुजी ए प्लस हो जाएं बहुत अच्छी बात है। मैंने कहा ठीक, बहुत बड़ी बात है, क्लियर है। कोई कहते हैं 90% से ऊपर आ जाएंगे तो चल जाएगा, उसका कभी भी नहीं चलेगा जो ऐसे सोचता है।
जो ये सोचता है कि मुझे 95% लेने हैं, मुझे ए प्लस लेना है, मुझे ए ग्रेड लेना है, तो वही कहीं पहुंचेगा। जब तक आप अपनी टिकट नहीं कराओगे कि कहाँ पहुंचना है तो आप पहुंच नहीं पाओगे। तो पहुंचने के लिए इस Navratri में शिव और शक्ति की साधना करें। आप कर्मकांड से जितना बच सकते हैं बचें। कर्मकांड आपको उलझा के रख देगा और आप उसको पूर्ण फिर भी नहीं कर पाओगे। कर्मकांड की गहराई में जाने के लिए आदरणीय ब्राह्मण देवता, आदरणीय पंडित जी बैठे हैं, उनकी देखरेख में करें। तो आपने Navratri में क्या करना है, एक तो कलश की स्थापना करें, गुरु महाराज का ध्यान करें, जिनसे भी आपने दीक्षा ली है उनके मंत्र का जाप करें जितना कर सकते हैं, पर एक माला तो जरूर करनी चाहिए। उसके पश्चात गणेश जी का ध्यान करें, 11 बार गणेश मंत्र का जाप करें, ओम गंग गणपते नमः। और जो तांत्रिक मंत्र है, महामंत्र है, उसका भी जाप कर सकते हैं। ओम नमो सिद्धि विनायकाय सर्वकार्याकर्त्रे सर्वविघ्न प्रशमनाय सर्वराज्य वश्याकरणाय सर्वजन सर्व स्त्री पुरुष आकर्षणाय श्रीम ओम स्वाहा। इस मंत्र का 11 बार जाप करें। पूरी Navratri करते हैं तो आपको ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा। सुबह घर से निकलने से पहले 3 बार इस मंत्र का जाप करके निकलें। इसके पश्चात एक माला ओम नमः शिवाय मंत्र की करें। और जो विद्यार्थी हैं उनके लिए माँ नील सरस्वती जी के मंत्र का जाप करना चाहिए। आज बच्चों के लिए ही बात करते हैं, नेक्स्ट दूसरी बात करेंगे। एम अवाने स्वाहा, एम अवाने स्वाहा, एम अवाने स्वाहा। ये माँ नील सरस्वती जी का सिद्ध मंत्र है। इस मंत्र को 1 घंटा कम से कम बैठ करके जाप करें। जो स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी हैं, उनकी बुद्धि तेज होगी, प्रेजेंस ऑफ माइंड की शक्ति बढ़ेगी, आपके संकल्प सिद्ध होने की शक्ति बढ़ेगी। जो दूसरे व्यक्ति हैं, टीचर हैं, वकील हैं, डॉक्टर हैं, वो भी कम से कम एक घंटा मंत्र का जाप करें, आपके ज्ञान में वृद्धि होगी। पर मंत्र जाप करने का दोस्तों ढंग है, उसको ढंग को फिर मैं एक बार कहता हूँ। एम वाने स्वाहा, एम वाने स्वाहा, एम वाने स्वाहा, एम वाने स्वाहा। धीरे धीरे फिर आपके लिप्स भी ना हिलें, मन में मंत्र का जाप करें। जाप करते करते जैसे जाप में आप नेक्स्ट स्टेट पे पहुंच जाएं तो आज्ञा चक्र पे माँ का ध्यान करते माँ का ध्यान करें, माँ से प्रार्थना करें, माँ से बात करें और जो भी आप माँ सरस्वती से चाहते हैं उसको विजुअलाइज करें, पिक्चराइज करें। माँ ने कृपा कर दी है, माँ बहुत बहुत कृपा करे। फिर हाजिर होता हूँ नेक्स्ट। आप पे माँ बहुत बहुत शक्ति दे, माँ बहुत कृपा करे।